दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं व्यक्तित्व की प्रमुख विशेषताएं लिखिए अथवा प्रश्न है कि दोस्तों व्यक्तित्व की कोई पांच विशेषताएं लिखिए और दोस्तों व्यक्तित्व की कोई दो विशेषताएं लिखिए। दोस्तों प्रश्न कोई सा भी हो और आप लोग मतलब जिस प्रकार से प्रश्न पूछा जाए कि व्यक्तित्व की दो मतलब दो विशेषताएं या तीन विशेषताएं या पांच विशेषताएं, मतलब जिस प्रकार से भी पूछा जाए आप लोगों को उतनी विशेषताएं लिखनी है। दोस्तों व्यक्तित्व की विशेषताएं निम्न, सबसे पहले व्यक्तित्व की विशेषता है कि व्यक्तित्व का आशय अनेक मानसिक, सामाजिक तथा सांस्कृतिक, सांस्कृतिक गुणों के योग से है और इसका संबंध एक विशेष प्रकार की शारीरिक रचना से नहीं होता। दूसरा है कि दोस्तों व्यक्तित्व जन्मजात नहीं होता बल्कि व्यक्ति इसे अनेक प्रयासों और दोस्तों अनेक मतलब अनेक प्रयासों और सीख की प्रक्रिया के द्वारा विकसित करता है। तीसरा है कि व्यक्तित्व एक सामान्यीकृत गुण है और दोस्तों व्यक्ति की पहचान जिन गुणों और योग्यताओं के संदर्भ में की जाती है उसी के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति के बारे में जनसाधारण की एक सामान्य धारणा बन जाती है और दोस्तों यही सामान्य धारणा उस व्यक्ति का व्यक्तित्व होती है। दोस्तों चौथा है कि व्यक्तित्व के निर्माण में सामाजिक अंतरक्रियाओं का विशेष महत्व होता है। दोस्तों कोई व्यक्ति कितना ईमानदार, बेईमान, उदार, आलसी तथा परिश्रमी है, यह इस बात से स्पष्ट होता है कि समाज में दूसरे व्यक्तियों के साथ वह किस प्रकार के क्रियाएं और व्यवहार करता है। पांचवा है दोस्तों सामाजिक सीख की प्रक्रिया के द्वारा व्यक्ति जितने अधिक गुण अर्जित कर लेता है दोस्तों उसका व्यक्तित्व उतना ही विकसित हो जाता है। छठवां है दोस्तों एक आंतरिक गुण होने के बाद भी दोस्तों व्यक्ति की वास्तविक कसौटी उसकी सामाजिकता है और दोस्तों इसका आशय यह है कि दोस्तों व्यक्ति अपने समाज और संस्कृति से जितना अधिक अनुकूलन कर, अनुकूलन कर लेता है उसका व्यक्तित्व उतना ही अधिक संगठित माना जाता है। सातवां है दोस्तों मूल रूप से व्यक्तित्व का संबंध सामाजिक तथा मानसिक गुणों से है, लेकिन व्यक्तित्व का निर्माण जैविकीय गुणों में भी कुछ भूमिका अवश्य मतलब अवश्य होती है और इसका आशा यह है कि दोस्तों यदि जैविकीय रूप से एक व्यक्ति मूर्ख, बौना अथवा बेकार युक्त हो जाता है तो उसका व्यक्तित्व अच्छा बनना या की संभावना नहीं की जा सकती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो, वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक शेयर करना, चैनल पर सब्सक्राइब करना।